फ्रेंड्स वेलकम कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज के रीडिंग में फ्रेंड्स हम चेक कर रहे हैं आप दोनों का आज का दिन कैसा रहेगा, आप दोनों की आज की energies कैसी रहेंगी। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देख देखेंगे रेजोनेट करेगी, लेकिन स्टिल जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है, तो ज़रूरी नहीं है सबसे रेजोनेट करे। सो हम रैंडमली कार्ड चूज़ करते हैं। आज का दिन आपका कैसा रहेगा? First card for you, second for your person, third again for you and fourth for your person. तो ये कार्ड्स निकाल लिए हैं, देखते हैं आपके पर्सन के लिए क्या आया है। Ten of cups and the emperor. Oh my god, so sweet energy. And आपके लिए है knight of wands and ace of cups. आप दोनों ही जिस दिन ये रीडिंग देख रहे हैं ना, मैं आपको बता दूं कि आप दोनों ही बहुत बहुत पॉजिटिव energies में हैं। आज के दिन आप काफ़ी एनर्जेटिक रहने वाले हैं, काफ़ी इमोशनल रहने वाले हैं। इस कनेक्शन को लेकर, इस रिश्ते को लेकर आपके इमोशंस बहुत ज़्यादा बाहर आने वाले हैं। और हो सकता है कि आपके पर्सन की बात जिससे अभी तक आप नाराज़ हो, या फिर कोई ऐसा प्रपोजल जिसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, या फिर कुछ ऐसा जो उन्होंने कह दिया हो जो आपको लग रहा हो कि वो ठीक नहीं है, लेकिन उन चीज़ों पर भी आप विचार करो, क्योंकि आपको लगने लगा है कि इस कनेक्शन के बिना आप नहीं रह सकते, तो बेटर है थिंग्स को म्यूचुअली एडजस्ट करके, कॉम्प्रोमाइज़ करके आगे बढ़ाया जाए। अगर आपके पर्सन की बात की जाए तो डेफिनेटली वो थोड़े रूड और एरोगेंट या फिर ईगोइस्टिक तो दिखाई देते हैं, लेकिन स्टिल वो इस कनेक्शन के बारे में काफ़ी सीरियस होकर सोचते हुए दिखाई देते हैं। अगर उनकी फैमिली नहीं चाहती कि आप दोनों एक हों, तो हो सकता है वो अपनी फैमिली से अच्छी कंपैटिबिलिटी बनाने की कोशिश करें और ये कोशिश करें कि उनकी फैमिली आप दोनों के रिश्ते को परमिशन दे दे। आज के दिन ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचने वाले हैं, आपके साथ फ्यूचर में बसने वाली घर गृहस्थी और बच्चों के बारे में सोचने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ें प्लान करने वाले हैं। अपनी ईगो बिहेव से बाहर निकलकर हो सकता है कि आपको कोई जेस्चर प्रोवाइड करें। अगर आप नो कॉन्टैक्ट जोन में हैं तो आपको कॉन्टैक्ट रिसीव हो, कोई मैसेज रिसीव हो, या फिर ये अपने दिल की बात आपको कहें, जिससे आपको क्लैरिटी मिले कि इनकी लाइफ में प्रॉब्लम क्या है एंड आगे क्या सॉल्यूशन है। बट स्टिल आपके पर्सन की energies काफ़ी पॉजिटिव हैं, काफ़ी कुछ इस कनेक्शन के बारे में सोचते हुए, प्लान करते हुए, स्ट्रैटेजी बनाते हुए दिखाई देते हैं। एंड फैमिली अगर इन्फ्लुएंस है तो उसको मनाते हुए दिखाई देते हैं और आपके साथ फ्यूचर में फैमिली सेट करेंगे इस बारे में सोचते हुए दिखाई देते हैं। एंड वहीं आप भी अपने पर्सन को लेकर बहुत इमोशनल हो रहे हो, उनके एक्शंस का बेसब्री से वेट कर रहे हो, और हो सकता है समटाइम इमोशंस इतने ज़्यादा हो जाएं कि आपकी आंखों से ना आंसू आ जाएं, ऐसी energies हैं। साथ ही आप इन्हें सेक्सुअली काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हो। आपके डिज़ायर्स है कि अभी आपको मिलें, आपका रिलेशनशिप बने, आप रोमांटिक एक दूसरे के लिए रोमांटिकली एक दूसरे के साथ हों एंड हो सकता है कुछ लोगों की इंटीमेसी की डिज़ायर्स भी काफ़ी ज़्यादा हों। जोडियक साइंस की बात करें, वैसे तो सभी के लिए है, लेकिन still Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा है। अब हम चेक करते हैं आज के दिन आप दोनों की mutual energies क्या हैं। mutual energies है फोर ऑफ कप्स। आप अपने पर्सन को लेके बहुत इमोशनल हो रहे हो, उनके एक्शन का वेट कर रहे हो। आपके पर्सन आपको लेकर बहुत सीरियस हो रहे हैं, आपके बारे में, आप दोनों के फ्यूचर के बारे में, थर्ड पार्टी सिचुएशन को सॉर्ट आउट करने के बारे में काफ़ी सीरियस होकर सोच रहे हैं। लेकिन स्टिल फोर ऑफ कप्स जो दोनों की mutual energy आई है वो ये बताती है कि आप दोनों ही एक दूसरे के बारे में सोच रहे हो, लेकिन हो सकता है आप दोनों ही अपनी फीलिंग्स एक दूसरे को बयां ना करो और इंतज़ार करो, वेट करो सामने से स्टेप का, सामने से एक्शन का, और ख़ुद चुपचाप बैठे रहो और सोचते रहो कि सामने से प्यार भरा प्रपोजल आपको मिले, सामने से प्यार भरा जेस्चर आपको मिले, सामने वाला पर्सन ही एफर्ट्स लगाए। एंड अगर एक और कार्ड में mutual energy का निकालूं तो अगेन वही आई है कि एक दूसरे के एक्शंस का आप लोग वेट कर रहे हो, खुद इस रिश्ते में प्रैक्टिकल एक्शन लेते हुए आज नहीं दिखाई देते। हो सकता है छोटा सा मैसेज, टेक्स्ट या कॉल कर दो, लेकिन उसमें हो सकता है आप लोग अपनी भावनाएँ या फिर जो भी आपके मन में चल रहा है वो खुल के एक्सप्लेन ना करो। सारी चीज़ें अपने मन में रखो, इनसाइड योर हार्ट रखो, सोचो बहुत कुछ, इमोशनल भी हो, लेकिन प्रैक्टिकली एक दूसरे को एक्सप्रेस ना करो, लेकिन हो सकता है कि अपनी फैमिली को कन्विंस करने की कोशिश करो। तो ये थी आप दोनों की mutual energies आज की। May God bless you. I hope आप लोगों से रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। अगर आई है तो please do like, share and comment. And personal readings की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, जिसकी पूरी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। वो पेड होती हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होती हैं। फाइनली आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं जिसका आंसर मैं आपको yes और no में दूंगी। आई होप आपने अपना क्वेश्चन पूछ लिया है। लेट्स चेक उसका आंसर yes है या no है। जो भी आपने क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर yes है। विद इन नेक्स्ट फोर वीक्स आपके काम बन सकते हैं, थिंग्स फेवरेबल हो सकती हैं। अगर आप इनके कॉन्टैक्ट का वेट कर रहे हैं तो नेक्स्ट फोर वीक्स में आपको इनका कॉन्टैक्ट या इनका जेस्चर रिसीव हो सकता है। या फिर अगर आप फाइनल फ्यूचर के बारे में पूछ रहे हैं तो नेक्स्ट फोर वीक्स में थिंग्स बेटर होनी शुरू हो जाएं, ऐसी पॉसिबिलिटी रहेगी। आफ्टर डैट एक स्टेबल स्टेबिलिटी आने की कोशिश, स्टेबिलिटी आने लगेगी आपके कनेक्शन में एंड थिंग्स बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ें, ऐसी पॉसिबिलिटी है। फाइनली उसके लिए आपको क्या करना चाहिए? उसके लिए आपको हार्डवर्क करना चाहिए एंड जहाँ जहाँ गलतियाँ हुई हैं उन चीज़ों को मेंड करके सुधारने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये थी friends reading. Thank you so much for watching. Have a good day. Take care.